नमस्कार मेरे प्यारे किसान साथियों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके ही अपने YouTube channel Sadabad kesari पर। मैं हूं सोनू चौधरी। किसान साथियों, आज की वीडियो आप लोगों के लिए अति महत्वपूर्ण रहने वाली है, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से हम आज आपको एक बड़ी धमाकेदार खुशखबरी से भी रूबरू कराएंगे। साथ ही खंदौली, सादाबाद और शमशाबाद में चल रहे आलू के सौदों के बारे में भी बताएंगे कि कोल्ड स्टोरेज पर इस समय पर अच्छे आलू और मीडियम आलू किस भाव तक बिक रहे हैं और आने वाले दिनों में इसमें कितने रुपए और तेज़ी की संभावना है। साथ ही इस वीडियो के माध्यम से आज आपको बंगाल के आलू, पंजाब के आलू भाव और साथ ही मध्य प्रदेश और गुजरात में चल रही स्थितियों के बारे में भी रूबरू करेंगे। तो ऐसे में आप सभी लोगों से हमारा एक हाथ जोड़कर निवेदन यही रहेगा, जिन किसान साथियों ने इतना निवेदन और आग्रह करने के बावजूद अभी तक अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए। पास में ही बेल आइकन है, इसे ऑल पर हिट कर लीजिए। इससे क्या होगा, जब भी हमारे द्वारा वीडियो के माध्यम से कोई अति महत्वपूर्ण सूचना चैनल पर अपलोड की जाएगी तो यूट्यूब सीधा नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचाएगा, जिससे आप लोग जो है ताज़ा तरीन समाचार, ताज़ा तरीन आलू भाव से अपडेट और जो है देश भर में आलू की चल रही गतिविधियों से आप जो है कभी भी वंचित नहीं हो सकेंगे। और जब वंचित नहीं होंगे तो आप में के अंदर एक जागरूकता आएगी और जो है आप आलू के अच्छे से अच्छा शत प्रतिशत भी दाम जो है इस बार ले लेंगे, चाहे आप हाइब्रिड आलू किसान हो, चाहे आप जो है पक्की नस्ल के आलू किसान हो। तो ऐसे में वीडियो को अंत तक देखिएगा। किसान साथियों, इस वीडियो के माध्यम से आज हम आपको सबसे बड़ी धमाकेदार खुशखबरी से रूबरू कराने वाले हैं। पहली धमाकेदार खुशखबरी है रूस के लिए आलू निर्यात से संबंधित, क्योंकि मैंने आप लोगों को दो तीन दिन पहले ही बताया था कि रूस में जो है भारत से सैंतीस सत्तानवे आलू जो है वहाँ अंतर्राष्ट्रीय मानकों पर खरा उतरा है। तो अब इसकी जो है पहली खेप में ही पास हुआ था और अब जो है इसकी जो है और भी बड़े स्तर पर जो है निर्यात जो है शुरू हो गया है। आज लगभग 2000 एमटी यानी कि मैट्रिक टन में आलू जो है रूस के लिए गया है। आप सभी लोग कहते थे ना कि आलू जो है पुड़ियों के भाव बिकेगा, आज देख लीजिए सैंतीस सत्तानवे आलू मेरे पीछे चल रहा है, देख लीजिए कार्टून में पैक होके जा रहा है। और ऐसे जैसे आप देखते थे ना सेब के जो है उसे करते रहते थे एक पॉली उस पर, देख लीजिए ये उन मंदड़ियों के मुंह पे करारा तमाचा है और उन किसान विरोधियों के मुंह पे करारा तमाचा है जो हमारी रिपोर्ट को फर्जी साबित करने पर लगे हुए थे। और किसान साथियों, ये जो फोटोग्राफ्स जब व्हाट्सएप, फेसबुक और अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर वायरल हुए तो आलू में भी खंदौली, सादाबाद, शमशाबाद में भी तेज़ी देखने को मिली। कई दिनों से किसान जो हैं व्यापारियों और कोल्ड मालिकों की दलाली से काफ़ी परेशान और हतोत्साहित हो चुके थे। किसानों के अंदर इतना घबराहट और भय का माहौल पैदा कर दिया था, था कि किसान जो हैं अब सोचने पर विचार कर रहे थे कि अब क्या होना है। कुछ तो इसी आपाधापी में सस्ते में आलू जो है बेच गए इन सात आठ दिनों के दरमियान। लेकिन जैसे ही ये खबर सार्वजनिक हुई वैसे ही आलू के दामों में जो है तेज़ी दौड़ गई। अब जब तेज़ी दौड़ी, क्योंकि सैंतीस सत्तानवे जिसे कुफरी बहार के नाम से भी जाना जाता है, एक ऐसी नस्ल है जो कि लॉन्ग लास्टिंग ड्यूरेबल है। इसे कहीं भी किसी भी देश में ले जाओ बस मानक के अनुसार होनी चाहिए और इसके दाम जो है अच्छे मिलते हैं। जब रूस से सरकार ने कारोबार शुरू किया तो किसी को भी ये उम्मीद नहीं थी कि इतनी जल्द जो है दूसरी खेप भी चली जाएगी। और जब दूसरी खेप गई तो वो चौंकाने वाले तथ्य सामने आए, जिससे हम आलू किसानों का शत प्रतिशत जो है आने वाले दिनों में फ़ायदा ही फ़ायदा होगा। अब जिस तरीके से ये कार्टून में पैक होके और कार्टून के अंदर भी उस एक लेयर में पैक होके, जैसे कि वीवीआईपी बना के सैंतीस सतानवे आलू को भेजा जा रहा है, तो इससे एक बात स्पष्ट रूप से हो गई कि आने वाले दिनों में आलू का वैश्विक निर्यात एक बड़े स्केल यानी बड़े स्तर पर होना है। और इसमें अब जो है चुनाव की कोई बाउंडेशन नहीं है, क्योंकि कई लोग जो हैं चुनाव का बहाना बनाकर, चुनाव के आधार को आधार बनाकर किसानों के अंदर घबराहट पैदा करके उनका आलू जो है सस्ती दरों पर खरीदने की फिराक में थे, कुछ लोग खरीद भी रहे हैं, जिसमें कुछ कोल्ड मालिक भी शामिल है, क्योंकि उन्हें कमीशन अच्छा खासा अभी इस पर मिल रहा है तो जो है उसे और ज़्यादा बढ़ावा दे रहे हैं। यहाँ पर आप सभी किसानों को सोचना होगा और विचार करना होगा, क्या आप लोग जो हैं आलू बेचकर जल्दबाजी में क्या सही कदम उठा रहे हैं? हालांकि ज़रूरतें आप सभी की होती हैं, लेकिन इसमें हम मना नहीं कर रहे, क्योंकि सारी ज़रूरतें आप किसानों की आलू से ही चलती हैं। लेकिन ऐसी क्या ज़रूरतें जो आप जो हैं आलू हज़ार, ग्यारह सौ या बारह सौ रुपये प्रति कट्टा में बेच के लुटा बैठे। हालांकि देखिए, कहावत प्रचलित है, दूध का जला छाछ को फूक फूक कर पीता है, क्योंकि कई सालों से आप सभी लोग आलू में निरंतर घाटा उठा रहे हैं। ऐसे में शुरुआती अप्रैल या मार्च से जो रेट चल रहे हैं उसे आप जो है कैश कर रहे हैं। ये एक बहुत अच्छी पहल भी है और जो है इसके आप धन्यवाद के पात्र भी हैं। लेना भी चाहिए, मैं मना नहीं करूँगा, लेकिन ऐसे समय पर आलू का ये भाव लेना आप लोगों के लिए ही घाटे का सौदा साबित हो सकता है, क्योंकि एक तो खुदाई के समय से ही साउथ की मंडियों में बेहताशा मांग चल रही है। साउथ खुदाई के समय से ही बांग्लादेश हो, श्रीलंका हो या मालदीव, ओमान या दुबई, यहाँ के लिए भारत से अनवरत रूप से जो है आलू का निर्यात चला खुदाई के समय से ही। और दूसरा तीसरा बड़ा फैक्टर आप सभी लोगों को पता है कि इस समय पर देश भर में आलू की शॉर्टेज है। कोई भी कोल्ड स्टोरेज पूरे नहीं भरे गए और जो भरे भी गए वो जो है 30 से 40 प्रतिशत तक खाली हो गए। निकासी इतनी चल रही है कि लोडरों के पसीने छूट रहे हैं। महाराष्ट्र की मंडियां हों या हों आपकी कर्नाटका की या आंध्र प्रदेश की या तमिलनाडु की या केरला की, south, south east, south west, south central, जितनी भी मंडियां हैं वो सब जो हैं इस समय पर दबादब करंट पर चल रही हैं। ऐसा करंट चल रहा है आलू में कि जो है किसानों को वो भुनाना भी नहीं आ रहा है।
किसान जो हैं औने पौने दामों पर व्यापारियों के हाथों या कोल्ड मालिकों के हाथों ही अपना आलू जो है छोड़ रहे हैं और उस पर आठ सौ, नौ सौ, हज़ार रुपये के जो मिल गए उससे जो है घर पे जा रहे हैं, जिससे इनके हौसले और ज़्यादा बुलंद होते जा रहे हैं। यदि किसान चाहें तो हर संभव प्रयास करके देख सकते हैं और आलू में अच्छे रेट जो हैं ले सकते हैं। घबराहट बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि देखिए हम तो आप लोगों को शुरुआत से बता रहे हैं कि आलू जो है तेज़ी की रफ्तार है, तेज़ी की साल है, आलू की शॉर्टेज है देश भर में, साउथ में बेहताशा मांग है और अल नीनो के प्रभाव से जो है विदेशों में भी आलू का मैं इस बार जो है पैदावार में गिरावट देखी गई। इसी वजह से रूस, मालदीव और ऑस्ट्रेलिया जैसे देश जो हैं भारत से आलू जो है एक्सपोर्ट कर रहे हैं। अब जब एक्सपोर्ट इन विदेश विदेशों को हो रहा है, वो भी सैंतीस सतानवे हॉलैंड जैसे आलू का, तो आने वाले दिनों में तो इस आलू की शॉर्टेज होगी, तो इसका बाद में जो डिमांड बनेगी वो हाइब्रिड आलू की बनेगी, तो हाइब्रिड में भी तेज़ी आएगी। ऐसा तो नहीं है कि हाइब्रिड में तेज़ी नहीं आई। अभी आप सभी लोग जो देख रहे हैं केमोन आलू जो है ग्यारह सौ, साढ़े ग्यारह सौ तक बिक रहे हैं, हल्के केमोन जो है हज़ार, एक हज़ार पचास रुपये तक बिक रहे हैं, उससे भी हल्के जो है नौ सौ, साढ़े नौ सौ तक बिक रहे हैं। तो ये केमोन क्या है, हाइब्रिड ही नस्ल है। कभी सोचा था कि ये इस तरीके से बिक जाएगा? नहीं सोचा था। लेकिन जब सैंतीस सत्तानवे साउथ में भी जा रहा है, सैंतीस सत्तानवे आपके वैश्विक निर्यात भी हो रहा है, हॉलैंड आलू विश्व के निर्यात में काम में आ रहा है, राजा आर वन का भी डिमांड चल रही है। तो ऐसे में जब ये आलू जो है अच्छी क्वालिटी वाले, जो कि long long lasting durable variety हैं, जो सैंतीस सत्तानवे हॉलैंड, अगर ये आलू जो है साउथ में भी अनवरत रूप से फरवरी तक चाहिए अगली साल जो है, और एक्सपोर्ट में भी जा रहा है, तो ऐसे में जब ये आलू की शॉर्टेज होगी तो उसका जो है पूरा दारोमदार जो है हाइब्रिड आलू पे आएगा, चाहे आपके पास में एफ एल पचपन हो, चाहे आपके पास में कोई भी हो। देखिए कई जो है व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुपों में बीते तीन चार महीने पहले चली थी अफलातून, शक्तिमान, मंदाकिनी, यानी कि जो बम्पर पैदावार देने वाली फसलें हैं जो कि साठ से लेकर अस्सी कट्टे तक का उत्पादन देती हैं, तो ऐसे में उनमें भी तेज़ी आएगी। अब जब तेज़ी आएगी तो वो भी आप लोगों को मिलनी है। जब एक बात बताइए, जब किसी कोई चीज़ जो है हमारे हमारे पास में एक ये मोबाइल है, अगर ये मोबाइल दूर चला गया तो हम दूसरे मोबाइल को लेंगे कि नहीं लेंगे? तो ऐसा ही है, जब उस आलू की का वो मार्केटिंग ज़्यादा हो जाएगी तो फिर जो है लोग जो है ये हाइब्रिड आलू पे आ जाएंगे। तो कुल मिला के किसी भी आलू में, किसी भी में, चाहे आप सैंतीस सत्तानवे किसान हो, चिप्सोना के हों, राजेंद्र वन के हों, सी वन के हों, या के बाईस के हों, ज्योति के हों, या आप जो है चिप्सोना के हों, एल आर के हों, आपको तनिक भी घबराने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आने वाले दिनों में ला नीनो जो है अपना जो है इफ़ेक्ट दिखाना शुरू कर देगा। अब जब इफ़ेक्ट दिखाएगा तो आलू ही सारी सब्जियों की पूर्ति करेगा। कई लोग ज्ञान दे देते हैं कि हरी सब्जियां इतनी सस्ती हैं, कितनी सस्ती हैं, बीस और तीस रुपए किलो से तो कोई नीचे नहीं है।
तो ऐसे में आप समझ सकते हैं जब ला नीनो का प्रभाव आएगा तो ये हरी सब्जियाँ जो हैं ख़त्म होंगी और फिर जो है आलू राजा रहे ताज़ा ये चलेगा। और ऐसे में यदि आप इस समय पर आलू को सस्ते में लुटा बैठेंगे, देखिए ये सस्ता ही है। आप कई लोग आप कहेंगे सोनू भाई हज़ार बारह सौ के रेट बहुत अच्छे होते हैं, किसानों को लेने दीजिए। मैं तनिक भी नहीं वो करूँगा, किसान को अपनी सुविधा के अनुसार बेचने दीजिए। किसी किसान के ऊपर कदापि दबाव बनाने का प्रयास न करें। और किसान साथियों, मैं आप लोगों से यही बारंबार निवेदन करूँगा, अगर कोई ऐसा प्रयास करता है तो उसे विफल कीजिए, क्योंकि आप सभी लोग सर्वथा जानते हैं कि आलू कैसे बिकता है। और आज आलू में जो शांति आप लोगों ने धारण कर लिया ना, और उसी शांति की बदौलत इन कोल्ड मालिकों और व्यापारियों को बड़ा सुकून मिल रहा है। अरे आप हल्ला मचाओ यार, आलू हल्ला से बिकता है। आपने हल्ला मचाना बंद कर दिया तो ये हालत हो गई। जब तक आप हल्ला नहीं मचाएंगे तब तक ये आलू जो है इसी तरीके से आप लोगों का शोषण कोल्ड मालिक और व्यापारी करते रहेंगे। इसीलिए मैं कहता हूँ आप जितना हल्ला मचाएंगे उतना ही आलू का रेट चढ़ेगा। और ऐसे में ये वीडियो आग में घी डालने का काम करेगी। शेयर तो किया कीजिए आप व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुपों में। ये गर्मी का मौसम कूलरों में बैठने का नहीं है, एसी चलाई और घर पे लेट मार रहे हो कि होगा जब देखा जाएगा, तो ऐसा नहीं चलता है। इतना तूफान गर्द उड़ा दो कि आलू जो है आपका मई में ही सोलह सौ रुपये प्रति कट्टा हो जाए, और फिर जो है आप जो है गर्व से कह सको कि मेरा आलू इतने पे बिका, मैंने बेचा नहीं था नौ सौ हज़ार रुपये मेरे दाम लगे थे। तो ये काम कीजिए आप लोग जो हैं, ये घर बैठने का समय नहीं है। आप लोग सब घर बैठे हो या फिर राजनीति खेल रहे हो या और कुछ भी कर रहे हो, लेकिन आने वाले दिनों में जो तेज़ी है उसे ही आप लोगों को कैश करना है। और कैश कैसे करना है, मचाओ हल्ला। जब तक हल्ला नहीं मचाओगे तब तक कुछ नहीं। आप सभी लोग जानते हैं कि जनवरी से लेके मार्च अप्रैल तक हल्ला मचा तो आलू जो है आप लोगों का हल्ले पे चला गया। अब आप हल्ला मचाना बंद कर दिए तो इनके बल्ले बल्ले हो रही है। तो किसान साथियों, आलू आपका है, आपको ही आलू के अच्छे भाव मिल रहे हैं, तो हल्ला मचाने में क्या जाता है, मचाइए हल्ला। अब किसान साथियों बात करेंगे आप लोगों के लिए आलू के भावों को लेकर। देखिए, जब आलू का निर्यात हो रहा है तो ये मुझे मेरे लिए भी एक गर्व की बात है, क्योंकि मेरी रिपोर्ट आप लोगों को पत्थर की लकीर मिलेगी। जो मैं बोलूँगा वो आप लोगों को शत प्रतिशत धरातल पर दिखाई देता है। कुछ लोगों को बाद में मालूम पड़ती है, क्योंकि मैं वीडियो आज डाल रहा हूँ, कई लोग जो है जो है अभी जो है शाम को जो जगेंगे वीडियो देखेंगे, क्योंकि दिन भर सोते हैं, फिर देखेंगे आज ये वीडियो कौन सी तारीख की है। अब भैया आज डाल रहे हैं तो आज ही की होगी। अब कई लोग कहते हैं भैया कब की होगी, ये तारीख डाला करो। जब यार आज हम 26 तारीख अप्रैल को बैठे हुए हैं, शुक्रवार का दिन है, तो तारीख बताने की दिक्कत ज़रूरत ही क्या पड़ती है। तारीख बताने की ज़रूरत उस लोग को पड़ती है जो हफ्ते में एक वीडियो डालता हो। यहाँ तो डेली वीडियो डालने वाले हैं, बस तबीयत ख़राब हो जाती है उस दिन जो है बता देते हैं व्हाट्सएप और फेसबुक के माध्यम से भैया आज वीडियो नहीं आएगी। लेकिन जो डेली वीडियो डालता है उसे ये कतई अधिकार नहीं है कि वो डेट डाले। आप भली बात ही समझ ले लीजिए कि भाई डेली वीडियो आ रही है तो ये आज की होगी।
अब किसान साथियों बात करेंगे आप लोगों के लिए आज जो है बाज़ार की, तो बाज़ार में आज चेन्नई में पच्चीस रुपये किलो से लेकर सत्ताईस और वीवीआईपी जो है अट्ठाईस रुपये किलो तक की दर पर आलू जो है बिके हैं। विजयवाड़ा की मंडी में आज आलू पच्चीस रुपये किलो से लेकर उनतीस रुपये किलो तक बिके हैं। तिरुचि की मंडी में आगरा के आलू चौबीस रुपये किलो से लेकर अट्ठाईस रुपये किलो की दर पर बिके हैं। हैदराबाद में आगरा के आलू जो हैं बाईस रुपये किलो से लेकर छब्बीस रुपये किलो की दर पर बिके हैं। किसान साथियों पर बिहार की बात करेंगे तो बिहार की मधेपुरा, समस्तीपुर और तमाम ऐसी मंडियां जहां पर गुल्ला आलू की ज़्यादा खपत होती है, यहाँ गुल्ला बीस रुपये किलो से लेकर तेईस रुपये किलो की दर पर बिके हैं। जयपुर में आगरा के आलू जो है अठारह रुपये किलो से लेकर इक्कीस रुपये किलो की दर पर बिके हैं। किसान साथी बात करेंगे हसन मंडी की, जो कि आगरा का सबसे ज़्यादा खपत यहाँ होती है, तो बाईस रुपये किलो से लेकर छब्बीस रुपये किलो की दर पर बिके हैं। बात करेंगे किसान साथियों मदुरई की, तो मदुरई में आज जो है आलू छब्बीस रुपये किलो से लेकर उनतीस रुपये किलो की दर पर बिके हैं। और किसान साथियों आज रामेश्वरम के भाव नहीं आ पाए हैं, लेकिन कोयम्बटूर मंडी के भाव हैं, यहाँ पर आलू जो है अट्ठाईस रुपये किलो से लेकर तीस रुपये किलो की दर पर बिके हैं। मुंबई मंडी की बात करेंगे किसान साथियों, आज यहाँ पर बाईस रुपये किलो से लेकर चौबीस रुपये किलो की दर पर आलू जो है बढ़िया में बिके हैं और पच्चीस रुपये किलो से लेकर छब्बीस रुपये किलो की दर पर नागपुर की मंडी में बिके हैं। मैसूर मंडी की बात करें तो चौबीस रुपये किलो से लेकर छब्बीस रुपये किलो तक आलू बिके हैं। अब इसके साथ ही किसान साथियों बात करेंगे बंगाल के आलू के बारे में। बंगाल के लोग जो हैं कई वीडियो में हमारे साथ में कनेक्ट रहते हैं और वो बोलते हैं सोनू भाई इस पर बात कीजिए। देखिए इस समय पर जो बंगाल में परिदृश्य चल रहा है उसमें जो है फ़िलहाल वही आलू जो कि बरसात के प्रभावित वाला आलू है वही निकासी चल रही है और जो है मंडियों में वही जा रहा है, तो हल्के आलू के हल्के रेट हैं। इस वजह से थोड़ा मार्केटिंग जो है जब तक ये आलू हल्का वाला जो क्वालिटी वाला जो कोल्ड मालिक निकाल रहे हैं, जो व्यवसायियों का है, जो किसानों का है, वो आलू अभी एक हफ्ते ऐसा ही चलेगा। लेकिन आज तारीख हो गई आप लोगों की छब्बीस अप्रैल, छः मई, ध्यान रख लीजिए छः मई 2024 से जो आपका रेट बारह सौ है वो बारह सौ से चार सौ रुपये और ऊपर जो है चला जाएगा। और निकासी आप लोगों के यहाँ थोड़ी डाउन इस वजह से हुई है क्योंकि हल्के आलू हैं तो मंडियों में पकड़ नहीं रहे हैं ग्राहक, तो आड़तियों को भी चोट लग रही है। तो ऐसे में वो जो है अच्छे आलू की डिमांड कर रहे हैं और अच्छे आलू जो है यहाँ पर काफ़ी अच्छे रेटों पर ही बिक रहे हैं, यानी कि बारह सौ, साढ़े बारह सौ, तेरह सौ तक के हैं और के बाईस जो है चौदह सौ रुपये प्रति पचास के जी में। ज्योति आलू जो है वैसे ही है। तो कुल मिला के अभी थोड़ा आप लोगों को छः मई तक के लिए इंतज़ार करना पड़ेगा। छः मई तक के उसके बाद में आलू में आप बंगाल में भी तेज़ी देखेंगे। और थोड़ा एक कारण मैं बता दूं, बंगाल में थोड़ा जो नर्वस आई है बाज़ार में, वो जो है बांग्लादेश जो आलू निर्यात जो आपका चौदह सौ एम टी में पहुंच गया था, वो जो घट के जो है एक हज़ार एम टी में रह गया है, यानी कि चार सौ एम टी का आ, मतलब एक्सपोर्टरों ने उसे कम कर दिया है। वहाँ से डिमांड जो है थोड़ी कम हुई है तो एक्सपोर्टरों ने और कम कर दिया है। तो एक इम्पैक्ट जो है आपके आलू के रेटों में स्थिरता का ये पड़ा है। हालांकि गिरावट आपके बंगाल में अभी फ़िलहाल दिखाई नहीं दे रही है, क्योंकि कई लोग जो हैं गिरावट गिरावट चिल्लाते हैं, लेकिन गिरावट नहीं है। अभी जो है ग्यारह सौ से लेकर आपके यहाँ तेरह सौ के बाज़ार चल रहे हैं, वो स्थिर स्थिर बाज़ार है। ये जो ऊपर किसी किसी किसान का जो है साढ़े ग्यारह सौ बिक जाता है, किसी का बारह सौ बिक जाता है, लेकिन जो नॉर्मल बाज़ार है वो ग्यारह सौ से लेकर तेरह सौ का जनरल बाज़ार जो है। तो इसे अभी ये स्टैंड किया हुआ है, अभी इसमें ना ऊपर है ना नीचे है, लेकिन छः तारीख के बाद में ये जंप करेगा। किसान साथियों, बात करेंगे आप लोगों के लिए गुजरात में। गुजरात में इस समय पर स्थितियाँ कुछ जो है किसानों के विपरीत हैं, कुछ जो है कोल्ड मालिकों के विपरीत भी चल रही हैं, क्योंकि किसी गुजरात में अधिकतर अधिकांश आलू जो है कोल्ड मालिकों के पास में है और इस समय पर कुछ कोल्ड मालिकों द्वारा जो कि व्यापार में अपना हाथ आजमाते हैं, उनके द्वारा बाज़ार को तहस नहस करने के उद्देश्य से एक फाउंडेशन लगा दिया है। अब जिनका जिन्होंने जिनका किसानों का आलू रखा हुआ है, जो किसान कुछ दो चार पैसे कमाना चाहते हैं, वो उनके शिकार हो रहे हैं और इस वजह से यहाँ पर जो है स्थिरता का माहौल है, गिरावट तो नहीं है, लेकिन यहाँ पर स्पष्ट रूप से साफ दिखाई दे रहा है कि तीन मई तीन मई के बाद में गुजरात में आलू जो है आपका जो साउथ की लोडिंग है वो सीधे चौदह सौ रुपये प्रति पचास के जी पर जाके टिकेगी, जिसमें पुखराज भी है, जिसमें के मोहन भी है और भी अन्य प्रजातियां हैं। तो आने वाले दिनों में गुजरात से आलू में तेज़ी जो है तीन तारीख से शुरू हो जाएगी और इसका तेज़ी का सबसे बड़ा कारण बनेगा गुजरात से एक सत्ताईस अप्रैल सत्ताईस अप्रैल 2024 से अडानी के स्वामित्व वाली एक जो कि फूड प्रोसेसिंग कंपनी है, जहाँ पर अडानी जी का पैसा लगा हुआ है, गृह मंत्री जी की कंपनी है, वो जो है आलू का जिनमें सेंटेना है, विनर है, एल आर है, वो इनकी जो विदेशों में और जो कंपनीज़ हैं जिनके साथ टाई अप है, वहाँ के लिए जो है आलू जो है एक्सपोर्ट किया जाएगा। अब जब एक्सपोर्ट किया जाएगा तो यहाँ पर इनका गुजरात में तेज़ी आने का यहाँ कारण बनेगा। तो आप मानिए कि आपको थोड़ा प्रतीक्षा भी करनी पड़ सकती है, लेकिन उत्तर प्रदेश के किसान साथियों को कोई भी प्रतीक्षा करने की आवश्यकता यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं है। मैं यहाँ दावे के साथ कह रहा हूँ, किसान साथियों, आप जो हैं घरों में आराम करने की अपेक्षा हल्ला मचाइए। अब किसान साथियों बात करेंगे आप लोगों के लिए सादाबाद और खंदौली में हो रहे आलू के सौदों के बारे में। खंदौली और सादाबाद में बात एक ही है, पचास सौ रुपये का अंतर आ जाता है। तो यहाँ पर अगर सैंतीस सत्तानवे अच्छी क्वालिटी के जूट वाले की बात करें तो ग्यारह सौ रुपये से लेकर आज यहाँ पर बारह सौ दस रुपये प्रति बावन के जी पर आलू जो है बढ़िया वाले अच्छी क्वालिटी के। देखिए मैं ना जनरल पोजीशन किसी की भी नहीं बताऊँ, मैं बता रहा हूँ अच्छी क्वालिटी के आलू ग्यारह सौ रुपये से लेकर बारह सौ दस रुपये प्रति बावन के जी में बिके हैं। अगर हम ना वही जनरल की बात करें तो जनरल की आगरा पूरे ही आगरा मंडल की बात कर लेते हैं तो जनरल आलू यहाँ पर एक हज़ार पचास रुपये से लेकर बारह सौ दस तक चल रहे हैं। और आ, किसानों को अभी जो है फ़िलहाल यहाँ पर जो है कोई भी कतई घबराहट और जो है भयभीत होने की आवश्यकता नहीं है। कई कोल्ड मालिक जो हैं इस तरीके के हथकंडे अपनाए हुए हैं जिससे आप लोगों को आलू सस्ती दरों पर बेचने के लिए बाध्य किया जा सके। लेकिन आप लोगों को यहाँ संयम, विशेष सावधानी बरतनी होगी। आलू बिक्री करते समय कोई जोखिम ना उठाएँ। हालाँकि आप जो हैं अपने सैंपल को निकलवा कर उसकी बोली ज़रूर लगवा सकते हैं कि आपके आलू का क्या भाव लगा, लेकिन बिक्री नहीं करनी है, क्योंकि जब तक सोनू चौधरी ना कहे, क्योंकि कई कोल्ड कोई यूट्यूबर जो हैं आप लोगों को इस तरीके के भयानक सपने दिखा देते हैं और भयानक बातें कर देते हैं जिससे जो है आप टूट जाते हैं। हालाँकि ये आप लोगों का वक्तव्य है क्योंकि आलू आप लोगों के हाथ में है। मैं तो आप लोगों से बस निवेदन कर सकता हूँ, मेरे एक कहने का इंतज़ार कीजिए, क्योंकि मुझे अभी जो है आलू में ना कोई घबराहट दिखाई दे रही, ना कोई मंदा दिखाई दे रहा। मुझे यहाँ से तेज़ी ही तेज़ी दिखाई दे रही है और मैं चाहता हूँ कि ये तेज़ी आप सभी लोगों को बरकरार, सभी किसानों को मिले, चाहे आप सैंतीस सत्तानवे के, चिप्सोना के या हाइब्रिड कोई भी नस्ल के किसान हो, आप सभी को आलू का अच्छे रेट मिले। किसान साथियों, बात करेंगे आप आप लोगों के लिए गुल्ला आलू की। तो यहाँ पर अगर हम बात करें गुल्ला आलू की, तो गुल्ला आलू में आज जो है पचास रुपये की तेज़ी देखी गई है कोल्ड कोल्डों में। तो मोटी टपक का गुल्ला जो है आठ सौ रुपये से लेकर साढ़े आठ सौ पौने नौ सौ तक में बिके हैं। और सामान्य गुल्ला जो है, जनरल गुल्ला एक समान रूप से जो कोल्डों में बिक रहे हैं वो सात सौ रुपये से लेकर आठ सौ रुपये प्रति बावन के जी की दर पर बिक रहे हैं। किर्री की बात करें, जिसे गोली बोलते हैं, यहाँ पर जो है एक समान रूप से छः सौ रुपये से लेकर साढ़े छः सौ रुपये तक के रेट पर बिक रही है। यानी कि सादाबाद हो, कंदौली हो, कहीं भी कोई भी अंतर यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है फिलहाल की पोजीशन में। अगर कोई किसी कोल्ड स्टोरेज में दस बीस रुपये अतिरिक्त बढ़ोतरी के किसानों के हित में कोल्ड मालिक द्वारा लगा दी जाए, वो बात जो है अलग है, उसे जो है हम उसे बताएंगे नहीं, क्योंकि वो कोल्ड मालिकों ने और किसानों के मध्य में वो कितने रुपए पे हुआ है। लेकिन जो सौदे हो रहे हैं हम उसके बारे में बात कर रहे हैं। और यहाँ पर किसान साथियों, आप लोगों से हम यही कहेंगे कि आप लोग जो हैं आलू ना बेचें। अब कई लोग जो हैं ये शब्द सुनने के बाद में भड़क जाएंगे, कई लोग जो हैं कमेंट लिखेंगे, लेकिन उन लोग धूर्तों को ये नहीं पता है कि यदि आज अगर आलू किसान नहीं बेचेंगे तो इसका जो है बेनिफिट जो है आने वाले समय में ले लेंगे। आज हर किसान के अंदर जो है कोल्ड मालिक और व्यापारियों ने एक घबराहट का माहौल पैदा कर दिया है और किसानों से कैसे सस्ती दरों पर आलू खरीदा जाए वो जो है हथकंडे अपना रहे हैं और जो है पूरा लॉबी हावी होती जा रही है मंदा मंदा चिल्लाते हुए, क्योंकि इन लोगों ने हल्ला किसका मचाया, मंदे मंदे का। और मैं किसानों से क्या कह रहा हूँ, ये आपका समय घर में बैठ के एसी कूलर चला के सोने का नहीं है, ये समय भी आप लोगों का हल्ला मचाने का है। क्योंकि आलू जब ये मंदा मंदा चिल्ला कर बारह सौ वाला आलू हज़ार पे ला सकते हैं और आज जो है स्थितियाँ अलग हैं, तो आप लोग कहाँ सो रहे हो? ये धिक्कार हो, क्योंकि सोना हराम है, आराम हराम है। तो यदि आप लोग चाहते हो कि आलू में अच्छा दाम मिले तो व्यापारियों पे हावी हो जाओ, कोल्ड मालिकों पे हावी हो जाओ।
और निश्चित तौर पर मान लेना कि आपको आलू में तेज़ी लेने से कोई नहीं रोक सकता। हावी हुई है, अगर आप हावी नहीं हो सकते तो फिर जो है ये आज अच्छे हैं तो कल नीचे और कर देंगे। ऐसे में आप सभी लोग विशेष समझदारी बरती है, चाहे आप नौजवान किसान हो, चाहे आप प्रौढ़ किसान हो, चाहे आप जो है वृद्ध किसान हो। यदि आप आलू में फ़ायदा लेना है तो कीजिए, आराम मत कीजिए, ये आराम का समय नहीं है। आप ये मान लीजिए सोनू चौधरी कह रहा है तो ये इसमें कोई ना कोई दम होगी। आप आराम मत कीजिए, मई जून ऐसा तहलका मचा दीजिए कि आलू जो है अट्ठारह सौ रुपये प्रति कट्टा तक ही पहुंच के दम ले और फिर सभी किसानों को इसका फ़ायदा मिले। आलू का निर्यात भी हो रहा है, आलू की साउथ में डिमांड भी चल रही है, लोडरों के पसीने छूट रहे हैं, कोल्डों पर अब जो है बारह सौ दस रुपये तक के भी सौदे होने लगे और आप सभी लोग शांत बैठे हुए हैं घर में। क्या दोबारा से मौका देना चाहते हो इन लोगों को? कदापि नहीं देना है, मचाओ अल्लाह जितना मचाया जा सकता है। और आप देखिएगा आलू का वैश्विक निर्यात, आलू की साउथ की डिमांड और जो है आपका हल्ला, ये तीनों जब एक साथ मिलेंगे तो आलू तो अपने आप ही ऊपर उठे के भागेगा, किसी का बाप नहीं रोक सकता है। और यहाँ तो आपका भाई और आपका मित्र करो या मरो की स्थिति में बैठा हुआ है। आपको तो पता है जो सोनू चौधरी कहेगा वो धरातल पर दिखाई देगी। सोनू चौधरी सोलह सौ रुपये प्रति कट्टा आपके उस पर बैठा हुआ है, आप सभी को मिले और उस लिए आप लोगों के लिए मेहनत भी कर रहा है, बदले में आप उसे एक सब्सक्राइबर भी नहीं दे रहे हो, वीडियो को लाइक भी नहीं करते हो। कैसे किसान हैं आप लोग? इसीलिए समझदारी से काम लीजिए। आलू में तेजी किसी का बाप नहीं रोक सकता है। आलू आपका सोलह सौ रुपये प्रति कट्टा पार बिकेगा। बस आप जो हैं ये काम जरूर कीजिए।